नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट CA Rahul Goyal स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। अभी आपने देखा कल नोटिफिकेशन आया, नोटिफिकेशन नंबर 15, जिसमें कुछ चेंज किया इन्होंने रूल 23 में। तो अब हम बात करते हैं, अगर आपका GST registration रिवोक्ड है, 30 दिन से ऊपर का पीरियड निकल चुका है, तो आप एप्लीकेशन फाइल कैसे करोगे, क्योंकि पोर्टल हमें अलाउ नहीं करता है। तो जब तक ये चीज नहीं है, और रूल 23 में भी ये चेंजेस लेके आए, इन्होंने बोला कि फाइनेंस एक्ट 2020 जो था उसने सेक्शन 30 में एडिशनल पावर दिए एडिशनल कमिश्नर को, ज्वाइंट कमिश्नर को और कमिश्नर को। क्या क्या पावर दिए? एडिशनल कमिश्नर और कमिश्नर को तो दिए थे और आगे 30 दिन का टाइम पीरियड देने का, और कमिश्नर को दिए थे अगेन 30 डेज। तो मतलब पहले 30 डेज का तो बाय डिफॉल्ट था ही, फिर एडिशनल कमिश्नर और ज्वाइंट कमिश्नर 30 दिन का और दे सकते थे, तो टोटल टाइम पीरियड आपके पास हो गया 60 दिन का। फिर कमिश्नर आपको और 30 दिन का दे सकता था, तो टोटल टाइम पीरियड 30 प्लस 30 प्लस 30 90 डेज का हो गया। बट पोर्टल एप्लीकेशन एक्सेप्ट नहीं करता है 30 दिन के बाद, तो इसके लिए कोई प्रोसीजर नहीं थी। तो गवर्नमेंट ने इसकी एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बताई है Circular नंबर 148 के तहत, जो कि 18 मई को आया है, उस नोटिफिकेशन के साथ ही आया था। तो आइए देखते हैं क्या है इसकी subject line. Standard operating procedure for implementation of the provision of extension of time limit to apply for revocation of cancellation of registration under section 30 and rule 23। तो section 30 और रूल 23 है, इसके अंदर इन्होंने स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बताई है आपके registration को रिवोक करने की। क्या लिखा है इन्होंने? As you are aware by finance act 2020 section 30 of central goods, ये अभी जो अपन ने बात करी कि आपने सेक्शन 30 जो था उसको अमेंड किया विद इफेक्ट फ्रॉम 1 जनवरी 2021 बाय नोटिफिकेशन नंबर 92। जो भी हमने पावर की बात करी गई थी, इनको पावर दिए गए थे, उस पर्टिकुलर उस चीज के बारे में ये बात कर रहा है। Consequently changes have been also made in 23, rule number 23। तो पहले सेक्शन 30 में चेंज किया इन्होंने, पावर दिए। सेक्शन 30 में पावर देने के बाद रूल 23 में भी आपने देखा होगा पिछले वीडियो में, रूल 23 में भी इन्होंने इस चीज को ऐड कर दिया। नोटिफिकेशन नंबर, आपका नोटिफिकेशन जो था नोटिफिकेशन नंबर 15 के मुताबिक इन्होंने उसमें भी चेंज कर दिया। अब बात करते हैं आगे क्या प्रोसीजर दी है कि कैसे हम registration रिवोक करा पाए। मेन मुद्दे की बात होती है दोस्तों, स्टार्ट अब शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूले दोस्तों। तो क्या बोला जा रहा है, in order to ensure uniformity in the implementation of the provision of the above rule across the field formation, की जो रूल सेक्शन में बदलाव किए इसमें यूनिफॉर्मिटी मेंटेन करने के लिए till the time an independent functionality for extension of time limit for applying in form GST REG 21 is deployed on the GST portal. जब तक GST portal पे हम ये फैसिलिटी नहीं दे देते तब तक आपको क्या करना है, in exercise of its power conferred by section 160 of CGST Act, uh, hereby provide the following guidelines for implementation of the provision of extension of time limit for the revocation of cancellation of registration under the said section and the rule. तो जब तक एक एक प्रोसीजर नहीं आ जाती है कि हमें ये पता है कि भैया ज्वाइंट कमिश्नर कमिश्नर की अप्रूवल से हम कर सकते हैं, लेकिन अप्रूवल ले कैसे, अप्रूवल का कोई प्रोसीजर नहीं था, तो वही प्रोसीजर इन्होंने यहाँ पे बताई है। As has been provided in section 30, section 30 में जैसा कि बताया गया है, any registered person whose registration is cancelled by the proper officer on his own motion, कि किसी भी रजिस्टर्ड पर्सन का registration कैंसिल कर दिया है प्रॉपर ऑफिसर ने on his own motion suo motu may apply to such officer in form GST REG 21 for revocation of the cancellation of registration within 30 days from the date of service of cancellation order. ये हमें पता है कि हम 30 दिन के अंदर अंदर अप्लाई कर सकते हैं रिवोकेशन की एप्लीकेशन सेक्शन 30 के मुताबिक और रूल 23 के मुताबिक। In case the registered person apply for revocation of cancellation beyond 30 days but within 90 days from the date of service of the cancellation order, the following procedure is specified for handling such cases. अब इन्होंने कहा कि 30 दिन के बाद और 90 दिन के अंदर अंदर अगर आप एप्लीकेशन लगा रहे हो तो आपको ये प्रोसीजर करनी पड़ेगी। क्या है वो प्रोसीजर, गौर से देखिएगा दोस्तों। Where a person apply for revocation of cancellation of registration beyond a period of 30 days from the date of service of the order of the cancellation of registration but within 60 days of such date, तो 30 दिन के बाद बट 60 दिन के अंदर अंदर अगर आप एप्लीकेशन लगा रहे हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, the said person may request through letter on email, through letter और ईमेल। आपको क्या लिखना पड़ेगा, या तो कोई लेटर लिख दो या ईमेल लिख दो for extension of time period for applying uh, revocation of cancel or registration to proper officer by providing the ground on which such extension is sought. तो आपको आपका जो प्रॉपर ऑफिसर है जिसने आपका registration कैंसिल किया है, आपको उसको या तो एक लेटर लिखना है या एक मेल लिखना है, उसमें आपको उसके कारण बताने हैं। अब आप सोचोगे कि मुझे एक्सटेंशन की रिक्वेस्ट तो चाहिए जॉइंट कमिश्नर से, कमिश्नर से, एडिशनल कमिश्नर से, तो मैं प्रॉपर ऑफिसर को एप्लीकेशन क्यों लिखूं? आगे भी इसका समाधान है। The proper officer, जैसे आप एप्लीकेशन लिखोगे प्रॉपर ऑफिसर क्या करेगा, proper officer shall forward the request to the jurisdictional joint और additional commission for decision on the request for extension of time limit. आपको एक लेटर लिखना है, एक ईमेल लिखना है, उसमें आपके रीजन बताने कि भैया मैं 30 दिन में क्यों नहीं कर पाया। लेकिन ध्यान रखना ये लेटर आप 60 दिन के अंदर लिख रहे हो, 30 दिन के बाद और 60 दिन के अंदर उसमें रीजन बताओगे, प्रॉपर ऑफिसर के पास वो मेल जाएगा या लेटर जाएगा। प्रॉपर ऑफिसर उस लेटर या मेल को जो भी जुडिशनल जॉइंट कमिश्नर है, एडिशनल कमिश्नर है, उसके पास फॉरवर्ड करेगा, क्योंकि डिसीजन लेना है जॉइंट कमिश्नर और एडिशनल कमिश्नर को। The Joint Commissioner or Additional Commissioner on examination of the request filed for extension of time limit for revocation of the cancellation of registration and on sufficient cause being shown and for reasons to be recorded in writing may extend the time limit. अगर उसको लगता है तो वो time limit आपकी extend कर देगा। अगर आपकी extension accept हो जाती है, the extension of the time limit shall be communicated to the proper officer. जब वो joint, अब वापस वही चेन बनेगी, आपने प्रॉपर ऑफिसर को लिखा, प्रॉपर ऑफिसर ने commissioner, joint commissioner, additional commissioner को लिखा, अब additional commissioner, joint commissioner proper officer को लिखेगा, एक्सेप्ट कर लेगा तो। However, in case concerned joint commissioner is not satisfied with the ground on which such extension is sought, an opportunity of personal hearing may be granted to the person before taking decision in the manner. अगर आपसे एक्सेप्ट होगा तो प्रॉपर ऑफिसर के पास एक्सेप्टेंस आ जाएगी, और अगर कैंसिल हो जाएगा, आपकी रिक्वेस्ट अगर एक्सेप्ट नहीं होती है जो आपने रीजंस दिए थे उनके बेसिस पे, तो दोस्तों आपको एक अपॉर्चुनिटी भी दी जाएगी पर्सनल हियरिंग की। In case of rejection of the request for extension of time limit, the ground for such rejection may be communicated to the person concerned through the proper officer. अगर आपका कैंसिल हो रहा है तो कैंसिलेशन की आपको इंफॉर्मेशन मिलेगी, पर्सनल हियरिंग आपको मिलेगी, रीजन भी बताए जाएंगे। आगे।
On receipt of the decision of the, अब प्रॉपर ऑफिसर के पास डिसीजन आ गया, decision commission request for extension time limit for applying revocation cancellation, the proper officer shall process the application for revocation of the cancellation registration according to the law and the procedure laid down in this regard. अब उसके पास एक्सेप्टेंस आ गई है, जॉइंट कमिश्नर ने, एडिशनल कमिश्नर ने एक्सेप्ट कर लिया आपकी रिक्वेस्ट, प्रॉपर ऑफिसर को अपना डिसीजन दे दिया है कि भैया एक्सेप्टेड है, इसको तीस दिन एक्स्ट्रा और दिए जाए, तो प्रॉपर ऑफिसर जो भी प्रोसीजर है उस प्रोसीजर के अकॉर्डिंगली आपका रजिस्ट्रेशन रिवोक कर देगा दोस्तों। Procedure similar to that explained in para 4.143 above shall follow mutatis mutandis to in case person supply। अब ये बोल रहा है कि सेम प्रोसीजर अप्लाई होगी, अगर आपको साठ दिन की जगह नब्बे पीरियड का चाहिए वही प्रोसीजर आपको अप्लाई होगी, बस उसमें क्या होगा, प्रॉपर ऑफिसर के पास जाएगा, प्रॉपर ऑफिसर कमिश्नर के पास भेजेगा, फिर कमिश्नर एक्सेप्ट कर लेगा, तो प्रॉपर ऑफिसर को बता देगा, प्रॉपर ऑफिसर आपका एक्सटेंड कर देगा टाइम पीरियड, और अगर कैंसिल होता है तो आपको अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड जरूर मिलेगी, रीजन आपको बताया जाएगा। The circular shall, shall have the circular shall cease to have effect once the independent functionality for extension of time limit for applying form GST REG 021 is deployed on the GST portal. ये कब हट जाएगा? ये सर्कुलर नहीं माना जाएगा, सीज हो जाएगा, नहीं एप्लीकेबिलिटी होगी जब पर्टिकुलर फंक्शनैलिटी आ जाएगी पोर्टल पे ही, कि पोर्टल के थ्रू ही आप एप्लीकेशन लगा पाओ, तब ये सर्कुलर का कोई औचित्य नहीं रहेगा। जब तक ऐसा पोर्टल पे नहीं आ जाता है तब तक ही इस सर्कुलर का औचित्य है। तो दोस्तों तीस दिन के बाद अगर आपको करनी है तो एक लेटर लिखो, आप एक ईमेल डालो आपके जुडिशनल ऑफिसर को, आपका ऑफिसर कमिश्नर, जॉइंट कमिश्नर जो भी एप्लीकेबिलिटी है उसको वो आपका लेटर फॉरवर्ड करेगा, आपका ईमेल फॉरवर्ड करेगा। ईमेल में आपको ये ध्यान रखना है या लेटर में आपको ये ध्यान रखना है, आपको प्रॉपर रीजन देने हैं कि आपको एक्सटेंशन क्यों चाहिए, आप तीस दिन में क्यों नहीं कर पाए थे। अभी तो डेफिनेटली कोरोना की वजह से आप लोगों के पास अभी हम नहीं कर पाए होंगे, तो उसमें से नाइन्टी परसेंट केसेस तो वही होंगे कि कोरोना की वजह से हम नहीं कर पाए होंगे। तो प्लीज आप जो लेटर ड्राफ्ट कर रहे हो, ईमेल ड्राफ्ट कर रहे हो, वो आपका बहुत ही नीट एंड क्लीन होना चाहिए, आपके रीजंस नीट और क्लीन लगने चाहिए, वैग नहीं होने चाहिए। अगर ऐसा होता है, उसको रीजंस आपके जेन्युइन लगते हैं, तो डेफिनेटली आपको एक्सटेंशन मिल सकता है। दोस्तों आई बिलीव इस वीडियो को देखने के बाद आपको थोड़ी राहत मिली होगी कि एक्सटेंशन की क्या प्रोसीजर है, क्योंकि पोर्टल के थ्रू तो हम नहीं कर पा रहे थे, और जैसे ही पोर्टल पे ऐसी फैसिलिटी कभी आएगी डेफिनेटली हम आपके साथ उसका वीडियो भी जरूर शेयर करेंगे। लेकिन उसका वीडियो आपको मिलेगा कैसे, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब किया हुआ नहीं रहेगा और बेल आइकन पे क्लिक किया हुआ नहीं रहेगा, तो अभी आप चैनल पे सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें। दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।